नमस्कार। दी Public India में आपका हार्दिक स्वागत है। आज जो विषय मैंने चर्चा के लिए चुना है वो आपको आश्चर्यचकित जरूर करेगा। जो मैं कहने वाला हूं उससे हो सकता है बहुत सारे सहमत ना हो, क्योंकि अभी तक जो मैंने वीडियो डाले हैं और लोगों की प्रतिक्रिया मिली है, नॉर्मली जितने भी श्रोता दर्शक हैं वो मेरी बात से सहमत होते हैं। लेकिन जो मैं कहने वाला हूं और जिस पे मुझे दृढ़ विश्वास है, उसे बहुत सारे दर्शक श्रोता जो मुझे स्नेह करते हैं, मेरी बात सुनते हैं, उन्हें आश्चर्य होगा कि स्वामी जी ऐसी बात क्यों कह रहे हैं। लेकिन मैं जो मैंने मैनेजमेंट साइंस में पढ़ा है, जो मैंने साइकोलॉजिकल वारफेयर देखा है और जो मैंने Mind Games देखे हैं, मेरा दृढ़ विश्वास है जो मैं कह रहा हूं वो सच है। बाकी सच है या गलत ये समय बताएगा। देखिए, मुझे ऐसा लगता है जो यूट्यूब के अंदर चल रहा है, जो सोशल मीडिया के अंदर चल रहा है, जो लोग ट्वीट कर रहे हैं, वो एक चीज ये ट्वीट कर रहे हैं कि जब प्रथम चरण और दू-, दूसरी चरण के चुनाव हुए तो ये बताया गया रात को सात बजे तक, शाम को सात बजे तक करीब करीब साठ प्रतिशत वोट पड़े थे। ये चुनाव आयोग ने अनौपचारिक रूप से बताया था। जो पत्रकार लोग जाते हैं, अंदाजा लगाते हैं, पूछते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर से पूछते हैं, वो अंदाजा था कि करीब करीब साठ प्रतिशत वोट पड़े हैं। अच्छा, जब बहुत दिन बीत गए और लोगों का ध्यान भी नहीं गया, लोगों ने देखा भी नहीं कि चुनाव आयोग ने एक्चुअल वोटिंग कितनी हुई, इसको अपने वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट आई, इंडियन एक्सप्रेस ने कहा इतने दिन बीत गए चुनाव प्रक्रिया प्रथम और दूसरी चरण के खत्म होने के बावजूद, लेकिन अभी तक ये नहीं पता है कि एक्चुअल वोटिंग कितनी हुई, जबकि ये बताया गया था कि शाम को सात बजे तक करीब साठ प्रतिशत वोट पड़े थे। जब ये खबर फैली, सीताराम येचुरी जो सीपीएम के सेक्रेटरी हैं, उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने ये प्रश्न उठाया कि भाई इतने दिन बीत गए और अभी तक चुनाव आयोग ने यह नहीं बताया कितने परसेंट वोट पड़े हैं, जबकि 2019 तक तो पता चल जाता था। ये बात फैली, लोगों ने चर्चा करनी शुरू कर दी। जबकि आप जानते हैं, सारे लोग जानते हैं, जितने भी लोग किसी भी ऑफिस में काम करते हैं, जब शाम को लोग घर जाते हैं अपने दफ्तर को बंद करके या बैंक को बंद करके, तो आंकड़ों का मिलान करते हैं, वो कल के लिए नहीं छोड़ते। वो इसलिए, जैसे बैंक में आपने देखा होगा, लोग जो बैंक कर्मचारी हैं कि वो शाम को मिलान करते हैं कितना पैसा आया कितना गया, ये मिला कि नहीं मिला। और कई बार ऐसा होता है मिलान नहीं होता है तो घंटों बैठे रहते हैं और मशक्कत करते रहते हैं, चाहे पांच रुपए का डिफरेंस हो, लेकिन उसका मिलान करके ही घर वापस जाते हैं।
और आप जानते हैं ईवीएम में जो चुनाव होता है उसमें पूरी प्रक्रिया होती है, निशान लगते हैं, बाकायदा वोटर का वो होता है, मिला, वो सत्यापन होता है और हर पोलिंग बूथ पे यह पता होता है कितने वोट पड़े, जितने वोट पड़ सकते थे और कितने पड़े, हर पोलिंग बूथ पे होता है। और जब ये होता है और इसको रिटर्निंग ऑफिसर चुनाव आयोग को भेजता है तो इसका मिलान करना आज के समय में, मॉडर्न सांख्यिकी के समय में और अंगणित के समय में बहुत मुश्किल काम नहीं है, घंटों का काम है। लेकिन अब ये चर्चा का विषय बना कि 60 प्रतिशत बताया गया था, सात को बजे, सात बजे तक वोटिंग हुई और अब जब इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के बाद और सीताराम येचुरी के टिप्पणी के बाद और ये चर्चा में आने के बाद चुनाव आयोग ने बताया कि ये करीब छियासठ परसेंट वोट पड़े, सड़सठ परसेंट वोट पड़े, छह सात परसेंट वोट क्या हुए, कैसे पड़ गए? जबकि चुनाव आयोग ने जो सात बजे के आंकड़े बता, अब रात को नौ बजे तक इतने वोट छह परसेंट तो नहीं पड़ सकते जब तक कि कुछ हेरा फेरी ना हो। ये लोगों ने संशय लगाया और मार्केट में एक बात फैलने लगी कि चुनाव आयोग निष्पक्ष चुनाव नहीं करा रहा, बेईमानी हो रही है। अच्छा, मेरा ये अब कोई भी आदमी इसको सुनेगा कि 60 प्रतिशत बताया था, सड़सठ प्रतिशत अब बता रहा है, सात प्रतिशत की हेरफेर हो गई। ये कॉमन सेंस ये कहता है, नॉर्मली लोग इसको मानेंगे, लेकिन मैं नहीं मान रहा हूं। मेरा मानना डिफरेंट है। मेरा ये मानना है ये एक प्रकार का साइकोलॉजिकल वारफेयर है, ये एक प्रकार का Mind Game है। और Mind Game ये है कि जब ये बताया गया था कि वोटिंग 60 प्रतिशत हुई है, उस समय चुनाव आयोग को यह पता था कि वोटिंग छियासठ परसेंट हुई है, लेकिन उसने बताया कि 60 प्रतिशत वोटिंग हुई है। और जब इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट आई, येचुरी जी की ट्वीट आई और ये सब डिस्कशन होने लगा, तो उन्होंने बताया, तो अब जनता में यह भ्रम पैदा होना ही था कि सात प्रतिशत की हेराफेरी हो गई। और जब देश के अंदर हेराफेरी चुनाव आयोग करा ही रहा है और चुनाव आयोग जो है निष्पक्ष नहीं है, तो एक प्रकार की साइकोलॉजिकल मैसेजिंग पूरी सोसाइटी को हुई। मैं यहीं पे चिंतित हूं, मैं यहीं सशंकित, और जो मैं कह रहा हूं कि ये हेराफेरी से ज्यादा Mind Game है, ये साइकोलॉजिकल वारफेयर है, आपके दिमाग को कंट्रोल करने का तरीका है। कैसे, मैं बताता हूं। देखिए, देश के अंदर करीब 35 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो कि दृढ़ प्रतिज्ञ हैं कि उन्हें मोदी जी को लाना है। पहले 35 प्रतिशत थे, अब हो सकता है वो 30 प्रतिशत हो गए हों, क्योंकि वो बढ़े नहीं है, वो घटे हैं, 30 प्रतिशत मान लेते हैं।
करीब 30 प्रतिशत लोग ऐसे हैं, कुछ स्टेट में ज़्यादा हैं, जैसे साउथ में ज़्यादा हैं, और नॉर्थ में हो सकता है 30 प्रतिशत हो, साउथ में तमिलनाडु में 50 प्रतिशत हो, तेलंगाना में 45 प्रतिशत हो, कर्नाटका में 45 प्रतिशत हो, कर्नाटका में 45 प्रतिशत हो, महाराष्ट्र में हो 45 प्रतिशत, जो चाहते हैं कि मोदी जी सत्ता में ना आए, उनके क्षेत्रीय छत्रप जो हैं वो दिल्ली की राजधानी में बैठे हैं और उनके क्षेत्र का भी ध्यान रखा जाए। बंगाल के लोग चाहेंगे कि बंगाली लोग आए, महाराष्ट्र के लोग चाहेंगे मराठी लोग आए, तमिलनाडु के लोग चाहेंगे तमिल आए, गुजरात के लोग चाहेंगे गुजराती आए, लेकिन जब बीजेपी की सरकार बनेगी तो गुजराती आएँगे, बाकी स्टेट का तो रिप्रेजेंटेशन होगा नहीं, होगा भी तो छोटी कुर्सी पर बैठेंगे। लेकिन जब शरद पवार के लोग बैठेंगे, उद्धव ठाकरे के बैठेंगे, स्टालिन के बैठेंगे, दीदी के बैठेंगे, अखिलेश यादव के बैठेंगे, तेजस्वी यादव के बैठेंगे, तो एक कद पे एक कुर्सी में बैठेंगे। खैर, लेकिन एक बहुत बड़ा ऐसा भाग है, 30-35 प्रतिशत लोगों का ऐसा भाग है जो फेंस सिटर है, जो ना मोदी जी को सत्ता में लाने के लिए उत्सुक है और ना मोदी जी को सत्ता से हटाने के लिए उत्सुक है, वो निष्क्रिय है। और नॉर्मली वो कौन है? वो साइलेंट वोटर है, वो गरीब आदमी है जो बड़े लोगों के यहाँ काम करता है, उनकी फैक्ट्रियों में काम करता है, उनकी दुकानों में काम करता है, उनके घरों में काम करता है, और जिसका जीवन बड़े लोगों के ऊपर निर्भर करता है। तो ये किसी को नाराज नहीं करना चाहता। ये जो 30 प्रतिशत लोग मोदी जी के साथ हैं, ये नाराज कर सकते हैं, नहीं कोई परेशानी नहीं, क्योंकि ये कटिबद्ध हैं। जो 35 से 40 प्रतिशत लोग हैं जो मोदी जी को हटाने के लिए तैयार हैं, वो कटिबद्ध हैं, उन्हें कोई परेशानी नहीं, दे कैन फेस. लेकिन ये जो बाकी बचे हुए लोग हैं, ये देखते हैं हवा किधर है, ये पंगा नहीं लेना चाहते। ये अपने जो जिन्होंने इन्हें नौकरी दे रखी है उनके खिलाफ नहीं जा सकते। ये ये दिखाना चाहते हैं कि ये सत्ता के साथ हैं, जिससे कि जब सत्ता आए तो ये ना लगे कि इन लोगों ने सपोर्ट नहीं किया। ये वो लोग नहीं हैं जो मजबूत क्षत्रिय हैं, राजपूत हैं, या मजबूत यादव हैं या जाट हैं, जिनके पास खेती है, जो अपने में आत्मनिर्भर हैं, वो चिंता नहीं करते क्योंकि उनके अपने खेत हैं, अपने आत्मनिर्भर हैं वो। लेकिन जो उन पे आश्रित लोग हैं वो हाँ हाँ करते हैं, अंदर किसे वोट देंगे अलग मुद्दा, लेकिन वो सत्ता से पंगा नहीं लेना चाहते। जैसे मैं देखा, मैंने बहुत लोगों से बात की, बहुत सर्वे किया, मैंने देखा कि कम से कम 20-25 प्रतिशत लोग ऐसे हैं कि उनको अगर ये मैसेजिंग हो गई कि ईवीएम में हेरा फेरी है, मैच फिक्स है, चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं है, तो उनमें ज्यादातर लोग ये कहेंगे कि जब निष्पक्ष है ही नहीं, जब चुनाव आयोग को जिताना ही है तो उन्हीं को वोट दे देते हैं। अपोजिशन वालों के जाने से फायदा क्या जब वो हारने वाले हैं और सत्ता पक्ष जीत रहा है। तो मेरे को ऐसा लगता है कि ये जो मैसेजिंग की गई है, जो पहले से प्लान्ड थी, क्योंकि बड़े बुद्धिमान लोग हैं भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो पहले से प्लानिंग करते हैं, उन्होंने प्लानिंग की और पहले मैसेजिंग दी कि 60% वोटिंग हुई, जबकि उन्हें पता था 66% हुई, और बाद में बताया 15-20 दिन के बाद लोगों को लगा कि ये तो मैच फिक्स हो गया है। और बाकी चरणों में जिन लोगों के लिए वोटिंग अभी बाकी है उनको लगेगा कि अगर भाई 6-7% की हेराफेरी होगी और 6-7% से ज्यादा की लीड तो इंडिया अलायंस को मिलनी नहीं है, तो हम बीजेपी को ही वोट क्यों दे दें, क्यों ना दे दें। वहाँ खेल फंसा हुआ है। देखिए, मैं पहले भी कहता आया हूँ, हर बार कहता आया हूँ, जहाँ जहाँ जिसकी क्षेत्रीय राज्य में सरकार है, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन जिसके साथ है, उसको एक फायदा है, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन जिसके साथ होता है, जो लोकल मवाली होते हैं, थोड़े दबंग लोग होते हैं, शक्तिशाली लोग होते हैं, वो पुलिस पे अपने बचाव के लिए आश्रित होते हैं। तो जैसा पुलिस कहता है वो ऐसा वो करते हैं, और जैसा ये लोग करते हैं वैसा ही कुछ पांच सात दस प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो उनसे पंगा नहीं लेना चाहते, जैसा वो कहते हैं कर देते हैं। तो एक तो हुआ राज्य सरकार, इसीलिए डबल इंजन और सिंगल इंजन की सरकार की बात है। तो जहाँ पे बीजेपी की सरकार है वहाँ राज्य पुलिस क्योंकि बीजेपी के पास है तो उनको कुछ दो तीन परसेंट का फायदा है। जहाँ पे अपोजिशन की सरकार है, तमिलनाडु में या तेलंगाना में या कर्नाटका में, वहाँ इंडिया अलायंस को फायदा है। इसी वजह से बीजेपी ने महाराष्ट्र के अंदर सरकार को बदलवाया, चाहे उसका फायदा हुआ ना हुआ वो एक अलग मुद्दा है। एकनाथ शिंदे को लाए, अजीत पवार को लाए, बदनामी हुई और उसका फायदा आज शरद पवार को मिल रहा है, उद्धव ठाकरे को मिल रहा है, लेकिन रणनीति यह थी कि पुलिस हमारे पास होनी चाहिए। इसी कारण से बिहार में किया। अब आज की तारीख में बिहार में पुलिस जो है वो एनडीए के पास है, दो तीन परसेंट का फायदा है। लेकिन जहाँ पर अपोजिशन की सरकार है, जैसे वेस्ट बंगाल में अपोजिशन की सरकार है, तो वहाँ उन्होंने सेंट्रल रिजर्व पुलिस को भेजा। सेंट्रल रिजर्व पुलिस को देख भेजकर उन्होंने ये प्रयास किया कि जो सिंगल इंजन सरकार या अपोजिशन की सरकार को फायदे होते हैं उसको नेग्लेक्ट किया जाए, उसे नेग्लिफाई किया जाए, और सेंट्रल रिजर्व पुलिस लग जाएगी, मैसेज जाएगा कि सेंट्रल की टीम आ गई है और अब हमें वोट देने नहीं जाना है क्योंकि वहाँ खतरा है, वोटिंग परसेंटेज कम होगा, जो दीदी के साथ वोट करने वाले हैं या सीपीएम के साथ वोट करने वाले हैं वो घर बैठ जाएँगे और बीजेपी को दो तीन परसेंट का फ़ायदा हो जाएगा। वोटर लिस्ट में नाम काटना, लोगों को वोट न देने जाने देना, लोकल जो मज़बूत लोग हैं उनके माध्यम से तो पाँच परसेंट की हेराफेरी है, लेकिन वो ईवीएम के पहले है, जो मुझे लगता है। तो मैं ये मानता हूँ, बल्कि सारे श्रोता दर्शकों से निवेदन करता हूँ, क्योंकि मैं देश में लोकतंत्र की रक्षा करने के लिए, संविधान की रक्षा करने के लिए कटिबद्ध हूँ और इसके लिए कोई भी कीमत देने के लिए तैयार हूँ। मेरे पूर्वजों ने, मेरे पुरखों ने जिस प्रकार का देश मुझे सौंपा है, मैं उससे बेहतर देश अपनी अगली पीढ़ी को सौंप के जाना चाहता हूँ। मैंने इस देश के अंदर जितना प्यारा लोकतंत्र और संविधान की मर्यादाओं का पालन करने वाला देश देखा है, ऐ नहीं चाहता कि इस देश के अंदर तानाशाही आए, लोकतंत्र का मान न रहे, विपक्षी दलों के नेताओं को जेल भेजा जाए, विपक्षी दलों के आर्थिक स्रोतों को बंद कर दिया जाए, असंवैधानिक चुनावी बॉन्ड के माध्यम से लाखों करोड़ों रुपए इकट्ठे किए जाएँ और असंवैधानिक घोषित होने के बावजूद पैसा वापस न किया जाए, सब स्टैंडर्ड दवाएँ हमें खिलाई जाएँ, हमें वैक्सीन लगाई जाए जिससे हमारे स्वास्थ्य पे खतरा हो, नोटबंदी की जाए जिससे हमें परेशानी हो, पैसा इकट्ठा किया जाए और एक तरफ़ धनबल हो और दूसरी तरफ़ ये Mind Game हो, ये माइंड साइकोलॉजिकल वारफेयर हो, जिससे 15-20 परसेंट लोग जो फेंस सिटर्स हैं वो उनकी तरफ़ आ जाए और चुनाव जीत जाए। इसीलिए मैं आपसे निवेदन बार बार करता हूँ, बार बार वीडियो में भी निवेदन करता हूँ, वोट देने ज़रूर जाइए। अगर भी ये बताया भी जा रहा है कि हेरा फेरी है तो आपका कर्तव्य तो और ज़्यादा बढ़ जाता है। आपको वोट देने जाना ही है। जिन लोग आज की तारीख में देश के लोकतंत्र संविधान को बचाना चाहते हैं उनको वोट तो देना ही देना है, किसी भी हालत में नहीं छोड़ना है। अगर आप वोट देने नहीं गए तो उनका गेम खत्म हो गया। भाई देखिए, कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि लोकतंत्र बचा रहे, संविधान बचा रहे, लेकिन अगर उनके दिमाग पर बार बार प्रहार होगा कि मैच फिक्स्ड है और बीजेपी आने वाली है, तो वो भी घर होके निराश होके बैठ जाएँगे। जैसे जब कहा गया कि इस बार 400 पार, तो जो बीजेपी के सपोर्टर्स थे उन्हें ओवर कॉन्फिडेंस हो गया, उनके वर्ष निष्क्रिय हो गए और वो वोट देने नहीं गए, वोटिंग परसेंटेज कम हुआ। लेकिन अब जैसा लग रहा है वो कम नहीं हुआ था, केवल एक मैसेजिंग देने का प्रयास हुआ।
तो हर उस आदमी का जो देश के अंदर समभाव चाहता है, जो सद्भाव चाहता है, जो भाईचारा चाहता है, जो हिंदू मुसलमान सिख ईसाई में लड़ाई नहीं चाहता है, जो साउथ और नॉर्थ में लड़ाई नहीं चाहता है। जैसे भगवान कृष्ण ने कहा था, अपने प्रयास करते रहिए, अपनी कोशिश करते रहिए, फल की चिंता मत कीजिए। फल देना जो है किसी और का काम है, आपका काम है कि जो आपके जीवन का उद्देश्य है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचिना। अगर फल की बात सोच के कि इलेक्शन रिग्ड है और चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं है, आप अगर निराश होकर घर बैठ जाते हैं तो आप अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करते हैं। जो होगा देखा जाएगा, फिर जो होगा उसके बाद देखा जाएगा, वो कानूनी तौर पे देखा जाएगा, जनता के रुख पे देखा जाएगा। लेकिन मुझे नहीं लगता देश में, क्योंकि जिस प्रकार की अलग-अलग सभ्यता और संस्कृतियाँ हैं, साउथ की हर स्टेट की अलग है, हर आदिवासी समूह की अलग है, हर तरफ की अलग है, इष्ट अलग हैं, तौर तरीके अलग हैं, खाना पीना अलग है। तो देश को बांटे रखने के लिए, देश को एकजुट रखने के लिए आवश्यक है कि इस प्रकार की भावना ना जाए कि एक बिल्कुल साउथ इग्नोर हो जाए और केवल नॉर्थ के लोग देश में राज करें या एक स्टेट गुजरात के लोग राज करें, ये मेरे ख्याल से देश नहीं चाहेगा। तो खैर वो क्या होगा, वो नहीं, क्या नहीं होगा, वो मुझे नहीं पता। लेकिन मुझे ये लगता है कि ये चीज जो प्रचारित हो रही है और जो नॉर्मली दिमाग को अपील करती है, ये एक प्रकार का दुष्चक्र है, एक प्रकार का Mind Game है, एक प्रकार का साइकोलॉजिकल वॉरफेयर है। मैं वोट देने जरूर जाऊँगा, जो होगा देखा जाएगा, क्योंकि भारत माता के प्रति जो मेरा कर्तव्य है मैं उसका निर्वहन करूँगा, वोट दूँगा, जिसको चाहूँगा दूँगा, किसको दूँगा नहीं बताऊँगा, लेकिन हाँ लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करने के लिए दूँगा। जो जो लोग ये समझे हैं कि देश को के किसानों को एमएसपी की गारंटी चाहिए, जो जो लोग समझे हैं कि जब भी देश का अन्नदाता दिल्ली आए अपने आकाओं से बात करने के लिए, बल्कि आका कहना ठीक नहीं, जिनको अन्नदाता ने गद्दी पे बिठाया है, जिसको अन्नदाता ने कुर्सी पे बिठाया है, उसके मार्ग पे रोड़ा अटकाना, कीलें गाड़ना और बोल्डर लगाना अनैतिक है और इसका विरोध होना चाहिए। जो जो लोग ये मानते हैं उसे एमएसपी की गारंटी मिलनी चाहिए।
जो जो ये लोग ये मानते हैं कि अग्निवीर योजना के माध्यम से देश के युवा बच्चों के साथ अन्याय हुआ है, उनकी जान के साथ खिलवाड़ हुआ है, इसलिए इसका विरोध होना चाहिए। जो जो लोग ये मानते हैं कि देश की महिलाओं को एक लाख रुपए साल मिलना चाहिए, जिससे उनके खाना बनाने की, उनकी रसोई की समस्या ना हो। जो जो लोग ये चाहते हैं कि बड़े बड़े पूंजीपतियों के ऋण माफ़ ना होकर छोटे और गरीब लोगों के ऋण माफ़ हो एक एक दो दो लाख वालों के ऋण माफ़ हो और लाखों, हज़ारों, करोड़ों के लोन न माफ़ हो और वो विदेश छोड़ के देश की संपदा लूट के न भागे, ये उन सब लोगों का कर्तव्य है, ये उनका मौलिक कर्तव्य है, ये उनका नैतिक कर्तव्य है कि वोट डालें। और ये जो Mind Game हो रहा है, ये जो साइकोलॉजिकल वारफेयर है, इससे न डरें। और इतने परसेंट की लीड दें जिसको आप जिताना चाहते हैं लोकतंत्र और संविधान की रक्षा करने के लिए, उसे कम से कम पंद्रह परसेंट की लीड दें। क्योंकि चुनाव ईवीएम में होने के पहले जो पाँच परसेंट की हेराफेरी हो गई है, उसको काउंटर किया जा सके और दस परसेंट से आप जीतेंगे। देश का लोकतंत्र और संविधान दस परसेंट की लीड से जीतेगा और फ़ायदा उठाएगा। लेकिन अगर आप वोट देने नहीं गए तो पासा पलट सकता है। जो मित्र लोग, जो लोकतंत्र के प्रहरी और लोकतंत्र को बचाने वाले और संविधान को बचाने वाले लोग इस प्रकार का ट्वीट कर रहे हैं और मैसेजिंग कर रहे हैं और जनता को ये मैसेज चाहते या न चाहते हुए दे रहे हैं कि मार्ग जो चुनाव है वो निष्पक्ष नहीं है, पूरी तरह से फिक्स हो गए हैं। मेरा उनसे अनुरोध है कि चार पाँच परसेंट की हेराफेरी तो होगी, ये तो मैं भी मानता हूँ। कर्नाटका के अंदर कांग्रेस जीती, इसलिए जीती, हेराफेरी थी चार पाँच परसेंट की और लीड थी पंद्रह परसेंट। तेलंगाना में इसलिए जीती और पूरा उलटफेर हो गया, वो कांग्रेस जो तेलंगाना में तीसरे नंबर पे थी वो सत्ता में है, इसलिए जीती कि लीड थी पंद्रह परसेंट की, हेराफेरी पाँच परसेंट की थी। वही हिमाचल प्रदेश में था। लेकिन मध्य प्रदेश, राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में लीड थी दो परसेंट की और हेराफेरी थी पाँच परसेंट की, इसलिए कांग्रेस हार गई। तो ये आपका और मेरा और सबका कर्तव्य है जो देश में लोकतंत्र संविधान को बचाना चाहता है। ये सब जो मार्केट नॉइसेज हैं, ये जो Mind Game चल रहा है, ये जो साइकोलॉजिकल वारफेयर चली है, इससे बचें, वोट दें, लंबी लीड दें और जिस प्रकार की सरकार आप चाहते हैं वैसी सरकार चुनें। अगर आप चाहते हैं जो सरकार चल रही है, जिसने कहा था पंद्रह लाख रुपए देंगे, दो करोड़ नौकरियाँ देंगे, एमएसपी की डबल कर देंगे किसानों की आमदनी, और अगर उन्होंने ऐसा किया है तो उनको वोट दीजिए। अगर आपको लगता है नहीं ऐसा नहीं हुआ है, केवल जुमलेबाजी थी, ये सरकार बदलनी चाहिए, अगर आप बदलाव चाहते हैं तो एक तरह से वोट दीजिए, बदलाव नहीं चाहते तो एक तरह से मैं नहीं कहूँगा किसको वोट दीजिए, लेकिन किसी मार्केट की जो ये साइकोलॉजिकल वारफेयर हो रही है, इससे इफ़ेक्ट मत होइए। और इतने वोट दीजिए, झोली भर के वोट दीजिए, जिसको भी आप जिताना चाहते हैं कि वो आराम से जीते, बिना किसी परेशानी के जीते। और मैं जो आपसे निवेदन कर रहा हूँ, जब चार जून को होगा तो ये मैं जानना चाहूँगा कि क्या मैंने जो इस वीडियो में कहा, वो आपने सुना, उसको आपने माना और अपने कर्तव्यों का निर्वहन जो भारत माता के प्रति आपका कर्तव्य है, आपने किया या नहीं किया। लेकिन अगर आप निराश होकर घर बैठ गए, इस आधार पर निराश होकर बैठ गए कि चुनाव तो फिक्स्ड है, रिग्ड हैं, चुनाव आयोग निष्पक्ष नहीं है, तो उसके बाद आप हारेंगे और आपकी हार जो है वो देश को महँगी पड़ेगी। तो हर वो समाज का वर्ग, हर वो वर्ग जो भारत को एक एकजुट देश चाहता है, जिसमें धार्मिक प्यार मोहब्बत चाहता है, जो मोहब्बत को जीतना जिताना चाहता है, जो नफरत को हराना चाहता है, जो सामाजिक सद्भाव चाहता है, वो सारे लोग वोट देने ज़रूर जाएँ, लाइन लगा के वोट दें। कितना भी घंटे परेशानी हो, चाहे कुछ भी हो जाए, बिना वोट दिए ना आए। ये जो छह परसेंट और सात परसेंट का दिखाया गया है कि हेरा फेरी हुई है, हेरा फेरी नहीं हुई है, आपके साथ एक Mind Game हुआ है, आपके साथ एक साइकोलॉजिकल वारफेयर हुआ है। चुनाव आयोग को पता था वोटिंग छियासठ परसेंट की हुई है, पहले साठ बताया फिर छियासठ बताया, जिससे आपका मति भ्रम हो, आप परेशान हो और उस परेशानी से आप अगले चरण वाले लोग जो हैं वोट देने न जाएँ और उनको फ़ायदा हो जाए। उस से मुझे लगता है आपको बचना चाहिए। मुझे नहीं पता जो मैं कह रहा हूँ it make sense to you और नॉट, लेकिन जब ये वीडियो आप देखेंगे और सुनेंगे और अपनी प्रतिक्रिया देंगे तो मुझे पता चलेगा। लेकिन मेरी प्रार्थना आपसे ये है, लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए जो भी आपको करना है वो आपका नैतिक कर्तव्य है, राष्ट्र के प्रति आपका कर्तव्य है। कुछ भी मार्केट में सर्कुलेट हो जाए, वोट देने ज़रूर जाइएगा और देश के लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए जो आपकी ज़िम्मेदारी है पूरी कीजिएगा। मैं करूँगा, इसका मैं आश्वासन आपको देता हूँ। नमस्कार, प्रणाम और धन्यवाद।